नमस्ते क्या आप जानते हैं कि PCV को अन्य टीकों के साथ दिया जा सकता है आए इसके बारे में अधिक चाचा करें और उन बिंदूओं पर विचार करें जो एक बच्चे को नियुमो कोकल वैक्सीन देने से पहले ध्यान में रखनी चाहिए हाँ, UIP के अन्य टीकों की तरहा PCV भी सभी लक्षित लाभारतियों के लिए सुरक्षित है इसका उपयोग दुनिया भर के 146 से अधिक देशों में और भारत के 5 राजियों में UIP के तहत किया जा रहा है भारत सरकार ने UIP के अंतरगत PCV को पूरे देश में शामिल करने का निन्ने लिया है PCV पूरी तरह से सुरक्षित एवं कारगर वैक्सीन है PCV वैक्सीन के लगाने से गंभीर दुश प्रभाव की संभावना ना के बराबर है वैक्सीन लगाने की जगा पर हलका दर्द या हलका बुखार हो सकता है वैक्सीन से हूने वाले फाइदे इसके मामुली साइड एफेक्ट से कही ज्यादा है क्या समय से पहले जन्मे शिशु में PCV दिया जा सकता है? समय से पहले जन्मे बच्चे को 6 सपता के उम्र में PCV ठीका करण शुरू किया जाना चाहिए क्या बिमार बच्चे को PCV दिया जा सकता है? हाँ, PCV को सुरक्षित रूप से कम प्रतिरक्षा, कुपोशन या अन्य मामूली बिमारियों वाले बच्चे को दिया जा सकता है उन्हें PCV जरूर दिया जाना चाहिए क्योंकि उन्हें नियूमो कॉकल बिमारी होनी का खत्रा अधिक होता है PCV उन लोगों को नहीं दिया जाना चाहिए जिन्हें PCV की पिछली खुराक से गंभीर अलर्जी या प्रतिक्रियां हुई थी पूर्व में डिप्थीर या टॉक्सोईड यूक्त अन्य वैक्सीन के लिए गंभीर प्रतिक्रिया हुई थी जिन्हें कोई कमभीर बिमारी हो उनमें डॉक्टर की सलहा के बाद ही PCV दिया जाना चाहिए बच्चों को एक बार में कई टीके देने से क्या फाइदा होता है एक ही बार में बच्चे को कई टीके देने से उनका टीका करण समय पर और जल्द से जल्द पूरा हो जाता है और बच्चे के जीवन के शुरुवाती महीनों के दोरान सुरक्षा प्रदान करता है इसके अलावा एक समय पर कई टीके देने से बच्चों को कम बार टीका करण के लिए आना पड़ता है, जिससे उनके समय की बचत होती है लेकिन क्या एक ही बार में कई टीके देना सुरक्षित है? आज हम लोगोंने PCV के बारे में बहुत कुछ नया सीखा आप PCV FAQ पुस्तिका से PCV के बारे में और अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं